So here welcome to this episode of NEET Studentkhabri और एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ मैं इस वीडियो में आपके सामने हूँ, जहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि NEET का रिजल्ट जो है वो फाइनली आ चुका है। अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर रिजल्ट नहीं आया है, बट स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं ईमेल आ चुका है उनका रिजल्ट। कुछ ही देर में, कुछ ही टाइम में वो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी कहीं ना कहीं पब्लिश हो जाएगा। तो अगर आपने अपना NEET का रिजल्ट चेक नहीं किया है तो आप अपनी ईमेल आईडी जो भी आपने NEET के एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम पे डाली थी उस पे जाके अपना NEET का रिजल्ट चेक कर सकते हैं, राइट। एंड चेक करने के बाद कहीं ना कहीं फाइनली आंसर की तो आई चुकी थी, मार्क्स पता चल ही चुके होंगे आपको। अगर आपने देख लिया है, नहीं देखा है तो जाके चेक कीजिए। एंड अब उस मार्क्स के बेसिस पे क्वेश्चन यही आएगा कि कौन सी मार्क्स पे, कौन सी रैंक पे कौन सा College में टारगेट करूं, गवर्नमेंट College मिलेगा या प्राइवेट College मिलेगा, या मैं ड्रॉप करूं या फिर मैं जाऊं अब्रॉड एजुकेशन के लिए। ये सारे सवालों के जवाब आपको इस चैनल पे मिलने वाले हैं, बिकॉज हम एक तरह से लाइव भी आएंगे, आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब भी देंगे और इस साल का क्या expected cut off होगा वो भी हम कहीं ना कहीं डिस्कस करने वाले हैं आने वाले वीडियोस में। सो, अभी के लिए congratulations to all the aspirants जिन्होंने NEET के लिए अपेयर किया था, जिनके मार्क्स अच्छे रहे और वो कहीं ना कहीं इस साल यू नो गवर्नमेंट कॉलेजेस में अपनी सीट बनाने के लिए एकदम रेडी हैं and they will become the future doctors, right. But जिनके मार्क्स कम हैं, जो प्राइवेट कॉलेजेस नहीं देख सकते हैं, स्टिल दे हैव होप कि बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ड्रॉप ले सकते हैं, बीएमएस कर सकते हैं, बीडीएस कर सकते हैं, MBBS Abroad कर सकते हैं, बिकॉज एफएमजी का एग्जाम जो है वो कहीं ना कहीं सभी स्टूडेंट्स के लिए कंपलसरी हो गया, भले वो इंडिया का हो या फिर यू नो बाहर से पढ़ के आया हो। तो ये अपॉर्चुनिटीज आप सभी के लिए। अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन है, आपका स्कोर बहुत अच्छा नहीं है, आप नहीं समझ पा रहे क्या करना चाहिए, तो नीचे जो प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया है उसको फिल करके आप डिटेल्स ले सकते हैं। This was me Arshin Khan signing off, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।